2020 the worst year. और उस टाइम पे कोविड 19 के दौरान पे एक टाइम आया कि भाई इंडिया में लॉकडाउन लगा और उस टाइम पे एक चीज जो सबसे ज्यादा पॉपुलर थी वो थी Zoom app. Zoom app, Zoom app. अरे मुझे जूम नहीं करना यार।
Guys
sachin saxena here और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं यस zoom app की कुछ Settings के बारे में। तो एक कंप्लीट ट्यूटोरियल आपको मिलने वाला है zoom app की कंप्लीट Settings पर। तो zoom app पर मैंने भी एक ट्यूटोरियल बनाया था और उस पर वन लाख प्लस व्यूज आ चुके हैं, तो भाई उसके लिए शुक्रिया। और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं zoom app की Settings के बारे में। Zoom app इतने टाइम के बाद अब काफी अपडेट हो चुका है, काफी सारी कमाल की Settings आपको मिल जाती है zoom app में। तो एक बहुत ही कर्रे लेवल का ये वीडियो होने वाला है, मतलब कतई जहर वीडियो है। सो भाई इस वीडियो को यार लाइक कर सकते हो, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो और आपको इसी तरह के वीडियोस देखने को मिलेंगे यहाँ पर। तो नीचे कमेंट भर दो जाके और लाइक वाइक कर देना वीडियो को। Zoom app की ऑल Settings इस वीडियो में कवर होने वाली हैं, तो चलो भाई स्टार्ट।
सो दोस्तों zoom app बहुत ही पावरफुल ऐप है और हम सब zoom app को यूज़ करना तो जान ही गए हैं इतने समय में। अगर आप नहीं जानते भाई zoom app को कैसे इस्तेमाल करना है तो उसका वीडियो मैं आपको आई बटन में दे दूंगा, तो वो वीडियो आप देख सकते हो। बाकी आज हम बात करेंगे zoom app के कुछ हिडन Settings के बारे में और एक तरह का एक कंप्लीट ट्यूटोरियल होगा zoom app की सभी Settings के बारे में। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आएगा। बाकी कुछ बेसिक चीज़ें मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पर। पहले अगर आपको कोई मीटिंग स्टार्ट करनी होती है तो आप New Meeting पर जाते हैं और आप अपनी यहाँ से PMI personal meeting ID रख सकते हैं और आपको मीटिंग स्टार्ट कर देना होता है। एक बार आपकी मीटिंग स्टार्ट हो जाती है उसके बाद कुछ इस तरह की स्क्रीन आपको देखने को मिलेगी। अगर आप ऊपर जाएंगे तो यहाँ पर आपको देखिए आपकी पर्सनल रूम आपको शो करेगा और यहाँ पर आपकी लिंक आएगी। तो आप चाहो तो लोगों को ज्वाइन कराने के लिए इस लिंक को शेयर कर सकते हैं उनके पास, या फिर आप उन्हें आईडी और पासवर्ड देंगे जिससे वो ज्वाइन कर पाएंगे। बेटर रहता है कि आप लोगों के पास लिंक शेयर कर दें। सिंपली आपको यहाँ से आपको लिंक मिल जाती है और आप लिंक को कॉपी करके आप यहाँ से शेयर कर सकते हैं। यहाँ पर आपको वीडियो ऑडियो के लिए मिल जाता है, तो अगर आप कैमरा ऑन करना चाहते हैं तो स्टार्ट वीडियो कर देंगे और अदरवाइज़ आपको अगर ऑडियो अपनी लोगों के पास सुनानी है तो आप म्यूट को हटा देंगे और अनम्यूट करेंगे। फिलहाल अभी यहाँ पर जैसे माइक ऑन है, फिलहाल मैं माइक को भी ऑफ कर देता हूँ और वीडियो को ऑफ कर रहने देता हूँ। तो ये एक जनरल तरीका है जिस तरह से आप एक मीटिंग स्टार्ट करते हो, लोग आपको ज्वाइन कर लेंगे, आपको बस ऐड करना होता है। यहाँ पे कुछ शेयर हो जाता है तो आप यहाँ पे चीज़ों को शेयर वगैरह कर सकते हो। तो ये तो एक बेसिक ऑप्शन है, हम इनके बारे में बात नहीं करेंगे, हम बात करेंगे सभी Settings की। बाकी आपको कैसे यूज़ करना है तो वो मैंने ऑलरेडी बताया हुआ है। फिलहाल हम चलते हैं Settings की ओर, तो आपको सिंपली Settings पे चले जाना है और यहाँ पर आपको मल्टीपल Settings देखने को मिल जाएंगी। सबसे पहले हम बात करेंगे कुछ बेसिक Settings की। जैसे यहाँ पर सबसे पहले आपको आपकी प्रोफाइल मिलती है, तो अगर, अगर आप अपने zoom app में आपका फ़ोटो शो नहीं होता तो आप माई प्रोफाइल में जाके यहाँ से प्रोफाइल फ़ोटो अटैच कर सकते हैं। यहाँ पे आपका अकाउंट्स होगा, आपको क्या नाम दिखाना है, जब भी आप ज्वाइन करेंगे तो आपके लिए एक नाम सजेस्ट किया जाएगा, तो आप यहाँ से अपना नाम बदल भी सकते हैं।
आप अपने लिए एक नोट भी लिख सकते हैं ताकि लोगों को दिखाई दे। तो हेलो एवरीवन या कुछ भी आप यहाँ पे मैसेज दे सकते हो तो लोगों को दिखाई देगा। पासवर्ड आप अपडेट पासवर्ड से चेंज कर सकते हैं। आप अपना जॉब लोकेशन ये सारी चीज़ें कर सकते हैं, लेकिन फ़िलहाल ये जो है ऑप्शन है ये केवल आप ब्राउज़र से Settings में चेंज कर सकते हैं, या अगर आप जूम को कस्टम कंप्यूटर पर यूज़ कर रहे हैं तो वहाँ से कर सकते हैं। आपकी एक पर्सनल मीटिंग आईडी होती है वो शो कर रही है, और यहाँ पे आप यूज़र किस टाइप के हैं, बेसिक यूज़र हैं यानी कि आपने पेड प्लान लिया है या सादा है फ्री वाला, तो बेसिक प्लान है। और अगर आप चाहते हैं कि भाई मैं अपने आप को लॉगिन कर पाऊँ यहाँ पर फिंगरप्रिंट आईडी के थ्रू, तो आप इसे ऑन कर सकते हैं और यहाँ से अपना वेरिफिकेशन करके ही आप यहाँ पर लॉगिन कर पाएंगे फिंगरप्रिंट से, तो और ज़्यादा आपको सिक्योरिटी मिल जाएगी, तो आप इसे ऑन कर सकते हैं और यहाँ से आप साइन आउट कर सकते हैं। चलिए अब बात करते हैं मीटिंग की। तो मीटिंग में आपको बहुत सारी Settings देखने को मिलती है। यहाँ पर आपको कुछ Settings आपको बता देता हूँ, जैसे कि जैसे ही आप कनेक्ट करते हैं मीटिंग में तो आपका ऑडियो जो है वो ऑटोमेटिक कनेक्ट हो जाता है। तो आप इसे ऑन करना चाहते हैं तो आप इसको ऑन कर लीजिए, अदरवाइज़ ऑफ रखने दीजिए। नेक्स्ट यहाँ पे ये मिलता है ऑलवेज म्यूट माई माइक्रोफोन, यानी जब आप कोई भी मीटिंग को ज्वाइन करते हैं तो आपका माइक हमेशा बंद रहे। तो ये भाई सही चीज़ है, जैसे ही ज्वाइन करिए मीटिंग, पता नहीं क्या गरिया रहे हो कैसे और वो सब सुनाई पड़ जाएगा। सो भाई ये मैंने ऑन करके रखा हुआ है। Always turn off my video, same कैमरे के लिए भैया नंग धड़ंग बैठे हो कैसे क्या पता, इसलिए आपका जैसे ही मीटिंग ज्वाइन होगी आपका कैमरा ऑफ रहना चाहिए। तो अब मैंने इनको रखा है ऑन। इस तरह से मिरर कर सकते हो तो आप इसे ऑन कर सकते हो। आपको वीडियो के प्रीव्यू दिखाई दें, वीडियो प्रीव्यू एक तरह से जब ज्वाइन करते हैं तो आपको प्रीव्यू एक दिखता है, वो आप ऑन या ऑफ कर सकते हो। नॉन वीडियो पार्टिसिपेंट भी दिखाई जाए, यानी कि जिन लोगों के कैमरे ऑफ है वो आपको शो करेंगे। Show name when participant join, ये यहाँ पर बेसिकली तब काम करेगा जब आप मीटिंग को होस्ट कर रहे होगे और कोई दूसरे बंदे ज्वाइन करेंगे तो उनके नाम आपको दिखने चाहिए, बिल्कुल दिखने चाहिए कौन कौन ज्वाइन कर रहा है पता कैसे चलेगा। ठीक है, रामू राजू श्यामू नाम पता नहीं चलने चाहिए। ये काफ़ी बढ़िया फीचर है ऑटो कॉपी इनवाइट लिंक, यानी जैसे ही आपने कोई मीटिंग होस्ट की तो मीटिंग जैसे ही स्टार्ट हुई तो इसकी इनविटेशन लिंक अपने आप कॉपी हो जाएगी, आपको जाके बस पेस्ट करना है, आपको कॉपी नहीं करना पड़ेगा ऊपर से जाके। तो ये काफ़ी सही चीज़ है। सीसी आप ऐड करते हैं तो ये आएगा, ओरिजिनल साउंड आप दे सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे कनेक्टेड टाइम आपको दिखाई देगा। बेसिकली फ्री में हमें आपको 40 मिनट मिलते हैं, मतलब फ्री वाले जूम वालों ने दे रखा है कि भाई 40 मिनट आप चला लो फ्री में, उसके बाद फिर नहीं चला पाओगे, फिर आपको दोबारा मीटिंग स्टार्ट करना पड़ता है। तो आपको क्या टाइम दिखता रहे? हाँ भैया दिखता रहे कि एक सेकंड दस सेकंड कितना सेकंड ये हो गया, तो आप इसे ऑन ऑफ कर सकते हो। मैंने तो ऑन रखना है। ड्राइविंग मोड के लिए आप इसे ऑन कर सकते हो। यहाँ पर एस्पेक्ट रेशियो आपको मिल जाता है तो आप इसे भी सेट कर सकते हो। नीचे यहाँ पे रिएक्शन स्किन टोन आपको मिलता है, मतलब आपका अंगूठा भैया कौन से रंग का चाहिए, डिफॉल्ट लाइट मीडियम, तो गोरा काला हम कोई भेद नहीं करते, चलो हम मीडियम वाले हैं, ठीक है, तो भाई मीडियम रख लिया। आप अपने अंगूठा कोई भी कलर ले सकते हो भैया, हम थंब सेंड नहीं करते हैं बेसिकली। और हाँ, इस बात पे वीडियो को लाइक यार कर देना यार, अरे यार कर देना यार, नेक्स्ट है कॉन्टैक्ट। तो कॉन्टैक्ट बेसिकली आपका जो फ़ोन नंबर है वो जो लोगों के पास जूम इंस्टॉल होगा और फ़ोन वो अपना शेयर कराए होंगे तो आपके जूम के कॉन्टैक्ट बन जाएंगे और कुछ नहीं है। यहाँ पर चैटिंग के लिए कुछ बेसिक सेटिंग है वो देख लेते हैं। लिंक प्रीव्यू दिखाई दे, हाँ भैया दिखना चाहिए, इसको ऑन रखिए। नोटिफिकेशन आपको चाहिए किस किस के लिए चाहिए तो आप ऑन कर सकते हैं, सभी मैसेज के लिए, प्राइवेट मैसेज के लिए, मेंशन के लिए वगैरह वगैरह के लिए। अनरीड मैसेज आपको दिखाई दे टॉप पे, और कोई भी अगर अनरीड मैसेज है तो यहाँ पे इस तरह से आपको दिखाई दे नंबर। बॉटम बॉटम में पहुँच जाइए और इसके बाद से डी एन डी वगैरह, और यहाँ पर मैसेज प्रीव्यू, और यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन कब कब मिले। तो यहाँ पे कुछ बेसिक कुछ खास ऑप्शन नहीं है चैट के अंदर, तो हम आगे बढ़ते हैं। जनरल पर आते हैं। जनरल में आप अपनी रिंगटोन वही सिलेक्ट करते हो, छैया छैया तो यहाँ मिलेगी नहीं फिलहाल, यहाँ पे जो है वो है। तो भाई ये कुछ आपको रिंगटोन्स मिलती हैं, कॉपीराइट ना आ जाए यार। तो मित्रों ये तो बात हुई कि भाई हम लोगों ने zoom app की Settings देख ली, ये तो कुछ हमें बेसिक Settings मिलती हैं, चलिए हो गई, अच्छी बात है। बट हमें वो सारी Settings और भी बहुत सारी फीचर्स मिलते हैं, तो वो कैसे है उसके लिए आपको, आपको जाना पड़ेगा, या तो आप अपने कंप्यूटर में यूज़ करें जूम को, और जूम की Settings को आप चाहे तो अपने वेब ब्राउज़र से भी कर सकते हैं। तो चलिए मैं वही आपको बताने वाला हूँ कि वेब ब्राउज़र में आपको जाना है, अपने आईडी को लॉगिन करना है और उसके बाद बताता हूँ। तो जैसे कि आप अपनी आंखों से देख पा रहे होंगे, देख पा रहे हो ना, हाँ भैया, तो देख लीजिए यहाँ पर ये मैं आ चुका हूँ zoom app की ऑफिशियल वेबसाइट पर, और यहाँ पर देखिए जूम वूम पर आप ज्वाइन वाइन कर सकते हैं। और आप चाहो तो अगर आपको ज़्यादा क्लियर ना हो रहा हो तो आप यहाँ पे जाके इसको डेस्कटॉप साइड कर लेंगे, देन आपके लिए एक बेटर ऑप्शन देखने को मिलेगा। चलिए मैं यहाँ पे थ्री डॉट पे जाता हूँ और यहाँ पे जल्दी से साइन इन कर लेता हूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमने कर लिया है साइन इन, और साइन इन करने के बाद आप अगर माई अकाउंट पे जाएंगे और उसके बाद आपके सामने कुछ ऐसा मंजर होगा, ऐसा नहीं होगा बाय द वे मैंने यहाँ पर जाके इसको थ्री डॉट मेन्यू से डेस्कटॉप मोड इनेबल कर लिया है, डेस्कटॉप साइड, जिससे ऐसा मंजर आपको देखने को मिलेगा। अदरवाइज वो फट रहा था, अच्छे से क्लियर नहीं आ रहा था, इसलिए मैंने यहाँ पर इसको ऐसा कर लिया। सबसे पहले देखो लंबी लंबी हमारी फ़ोटो, ठीक है, कतई जहर वाली, यूट्यूब यूट्यूब। तो ये रहा हमारा अकाउंट। तो सबसे पहले आपका अकाउंट शो देखो हो जाएगा, यहाँ पे आपके एक पर्सनल मीटिंग आपको शो हो जाएगी और यहाँ पर आपका आईडी पासवर्ड वगैरह शो करा होगा। तो ये आपकी मीटिंग आईडी है, आप चाहो तो इसे बदल भी सकते हो मे बी। तो ये आप अपना एडिट बटन पे जाके अपना चेंज कर लेना अगर आपको मीटिंग आईडी वगैरह बदलना है, और नाम और बदलने के लिए यहाँ पे आप एडिट कर सकते हो, ठीक है। ईमेल वगैरह यहाँ पे शो कर रहा है। लाइसेंस आपका कौन सा है, तो वही जो बेसिक सेटिंग वहाँ पे आपने चेंज की थी, जैसे पासवर्ड, होस्ट की, ये टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन भी आप यहाँ पे ऑन कर सकते हो। और यहाँ पे साइन इन डिवाइस ऑप्शन आ रहा है कि अगर आप यहाँ से आपको लग रहा है कि भाई हमारा zoom app कहीं कहीं खुल गया, जाने कहाँ कहाँ ऑफिस में खुला है, इधर खुला है, खोपचे में खुला है, मेरे लैपटॉप में खुला है, फ़ोन में खुला है, बवाल मचा रखा है, तो आप इसे sign in sign me out from all device कर देंगे। दैट मीन्स क्या होगा, जितनी भी जगह से आपने ये जूम आईडी को खोल के रखा है वो हर जगह से धूम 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 हट जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
प्रोफाइल के नीचे नेक्स्ट आपको मिलता है मीटिंग्स। मीटिंग्स पे आएंगे तो आपको मल्टीपल मीटिंग्स देखने को मिल जाएंगी। अगर आपने कोई मीटिंग वगैरह शेड्यूल करी है तो वो आपको शो हो जाएगी। फिलहाल आप यहाँ से कर भी सकते हैं, खुद से क्रिएट कर सकते हैं कि भाई मुझे आज क्लास लेना है इतने बजे वगैरह वगैरह इतने बच्चों की, तो आप ऐसा मीटिंग सेट कर सकते हैं। मैंने अपनी पुरानी वीडियो में बताया है, यहाँ पे आपका पर्सनल रूम आप क्रिएट कर सकते हो, प्रीवियस मीटिंग यहाँ पे शो होंगी और टेम्पलेट्स वगैरह यहाँ पे आपको शो हो जाएंगे। और यहाँ पे आपको ब्राउज़र वगैरह भी एक्सटेंशन डाउनलोड करने के लिए बताता है कि भाई आप यहाँ से भी डायरेक्टली इनकी हेल्प से भी आप डायरेक्टली शेड्यूल कर सकते हो, बट ये सिर्फ काम करेंगे कंप्यूटर पर। किस पे करेगी? कंप्यूटर पर, है ना। चलिए वेबिनार, अगर आप वेबिनार होस्ट करना चाहते हो तो आप वेबिनार भी होस्ट कर सकते हो। तो यहाँ पे उसके बारे में कुछ बताया हुआ है, ठीक है। आगे बढ़ जाते हैं। रिकॉर्डिंग्स फीचर है रिकॉर्डिंग। तो रिकॉर्डिंग भैया आप जो भी यहाँ पर अपनी मीटिंग में बातचीत करते हैं तो वो सब रिकॉर्ड भी आप कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको बस यहाँ पे डेट वगैरह से चेक करना है। तो आपको पहले Settings में जाके रिकॉर्डिंग को ऑन करना होगा और यहाँ पर एक बड़ा बड़ा नोटिस लिखा हुआ है कि ये रिकॉर्डिंग आप तभी एक्सेस कर सकते हैं आपने जिस कंप्यूटर में रिकॉर्ड की होंगी। तो भाई ये वाला कंप्यूटर है welcome PC, मैंने इसमें यहाँ पे इतने टाइम पे करी थी, ठीक है, तेरह बारह मई को लास्ट टाइम। तो वहाँ पे जाके इस जगह पे जाके सेव है सी यूजर welcome documents के अंदर, ठीक है। तो यहाँ से आप डिलीट भी कर सकते हो। बेसिकली ये यहाँ पे सर्वर में उसने केवल डिटेल्स स्टोर कर ली है, जो रिकॉर्डिंग है वो आपके कंप्यूटर में सेव होंगी, ठीक है। अगला और सबसे बेसब्री से इंतज़ार करने वाला ऑप्शन है भैया सेटिंग, जिसके लिए आप ये वीडियो देख रहे हो। तो ये रही भाई धन धड़ाकी Settings. तो चलिए बात करते हैं इनकी कुछ काम की Settings के बारे में। Waiting room, waiting room basically यहाँ पर अगर आप इसे इनेबल रखते हैं that means ये एक रूम होता है, रूम नहीं होता है, कमरा वमरा कुछ नहीं है। मतलब जब आप कोई एक मीटिंग होस्ट कर रहे हो, आपने मीटिंग होस्ट करके रखी है और कोई पर्सन आके ज्वाइन करता है, तो इसका मतलब ये है कि जब वो पर्सन, जब तक आप उसे एडमिट नहीं कर दोगे कि हाँ भाई हमारा बंदा है, हमने ये लिंक भेजी है, ज्वाइन हो जाओ, तो ही वो ज्वाइन होगा, तब तक वो वेटिंग रूम में रहेगा, यानी कि वो पेंडिंग में लटका रहेगा। यहाँ पे पासवर्ड आसवर्ड चेंज कर सकते हो, पर्सनल मीटिंग आईडी बदल सकते हो। अगर कोई बंदा ज्वाइन करे तो उससे आप पासकोड मांगो तो वो आप इनेबल कर सकते हो, ठीक है। इनवाइट लिंक के लिए ज्वाइन दे सकते हो, ठीक है। इसे इनेबल रखिए वन क्लिक ज्वाइन के लिए, काफ़ी सही ऑप्शन है। वह ऑथेंटिकेट यूज़र ही ज्वाइन कर सकते हैं, ये आप Settings ऑन ऑन कर सकते हो, ठीक है। कौन कौन सी कंट्री के लोग अप्रूव है, कौन कौन सी कंट्री के लोग ब्लॉक हैं, ये आप सेट कर सकते हो। तो ये कुछ, और यहाँ पर एक काफ़ी बेहतरीन सा फीचर मिल जाता है एंड टू एंड इंक्रिप्शन का। तो आप यहाँ पर एंड टू एंड इंक्रिप्शन कर सकते हो, जैसे व्हाट्सएप में होता है भैया, बिल्कुल सुरक्षा। तो आपको सबसे पहले अपना नंबर कराना होगा वेरीफाई।
इससे आपके फ़ोन पर जाएगा ओटीपी और आपका फ़ोन नंबर से वेरीफाई होने के बाद आपका यहाँ पर हो जाएगा end to end encrypted. Schedule meeting में भी आप वही सेटिंग कर सकते हो, जैसे कि आपने कोई मीटिंग होस्ट किया है और आप चाहते हो कि भाई मीटिंग जैसे ही आप स्टार्ट करो आपका कैमरा ऑन हो जाए, तो भाई नहीं करना। उसी तरह से पार्टिसिपेंट के लिए है कि आपने मीटिंग स्टार्ट की और कोई पार्टिसिपेंट ज्वाइन कर रहा है तो उसका कैमरा भी ऑन हो जाए, तो वो आप सेट कर सकते हो। ऑडियो आपके कंप्यूटर का ही रहेगा। एक बड़ा बदतमीज सा ऑप्शन दे दिया है, allow participant to join before host, यानी कि कोई भी होस्ट ज्वाइन नहीं करेगा उससे पहले आपने मीटिंग शेड्यूल कर दी तो लोग आके ज्वाइन कर लेंगे, तो वहाँ धमा चौकड़ी मचा देंगे, तो इसलिए भाई इसे ऑफ ही रखा है। यानी कि जैसे मैंने मीटिंग रखी चार बजे और मैंने लिंक शेयर कर दी तीन बजे कि भाई आप लोगों को चार बजे आना है, अब वहाँ पे लोग पहले से ही ज्वाइन हो जाएंगे, ठीक है। तो अगर आप इस ऑप्शन को ऑन कर दोगे तो भाई मैंने बंद कर रखा है। पीएमआई आप ऑन कर, कर रख सकते हो, एक आईडी आपके नंबर के साथ जनरेट हो जाएगी, पर्सनल मीटिंग आईडी, तो उससे भी लोग ज्वाइन कर सकते हैं, ये काफ़ी सही रहती है। शेड्यूलिंग में भी आप यही चाहो तो कि यही पर्सनल मीटिंग आईडी का यूज़ हो तो आप कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। इसी का आप इंस्टेंट मीटिंग भी स्टार्ट कर सकते हो। ये काफ़ी कर रहा फीचर है, mute all participant when they join a meeting, यानी कि कई सारे लोग ज्वाइन करते हैं, सब चे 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 करने लगेंगे, तो इसलिए यहाँ पर जैसे ही वो ज्वाइन हो उनका माइक जो है वो ऑटोमेटिक ऑफ रहे और शांति बनी रहे। यहाँ पर आते हैं जूम की कुछ बेसिक सेटिंग पर, तो यहाँ पर देखो भाई इंक्रिप्शन के लिए एक और फीचर मिल रहा है, तो आप इसे इनेबल कर लीजिए। ऑप्शन यहाँ पर चैट के लिए मिलता है तो आप इसे सिंपली इनेबल कर सकते हैं। और यहाँ पर एक बड़ा कर्रा फीचर दे दिया है, prevent participant for saving chat. कोई फोटो वोटो ले ले, कोई सेव वेव करे तो भाई आप इसे ऑफ कर दें, प्रिवेंट कर लें, हाँ भैया बचाना है हमारी स्क्रीनशॉट, जो भी चैटिंग वैटिंग हुई है वो सेव ना कर पाए, उससे बचा रहे। प्राइवेट चैट जो है आप इसे ऑन या ऑफ कर सकते हो कि भाई दस लोग ज्वाइन हुए और वो दस आपस में गुटरगू कर रहे हो, तो ऐसा नहीं करना है, ठीक है। तो आप प्राइवेट चैट को अगर अलाउ करते हो तो यहाँ पर ये तो होगा कि वो भेज पाएंगे, अगर ऑफ कर दोगे तो नहीं हो पाएगा। चैट को भी अगर आपको सेव करना है तो आप ये कर सकते हो, ठीक है। साउंड आपको नोटिफिकेशन आए, कोई बंदा ज्वाइन करता है, कोई बंदा लीव करता है, तो साउंड हो, सबको साउंड, साउंड आए, केवल होस्ट को, को होस्ट को, या आप ये अपने हिसाब से सेट कर सकते हो। उसी तरह से फाइल ट्रांसफ़र का भी ऑप्शन मिल रहा है कि लोग फाइल सेंड करते हैं, फाइल ट्रांसफ़र करते हैं, तो किस टाइप की फाइल हो आप स्पेसिफिक फाइल सेट कर सकते हो, लिमिट सेट, सारे बेवजह के ऑप्शन हैं, इनका कोई खास मतलब नहीं है। यहाँ पर always show meeting control tool bar, इसको आप चाहो तो इनेबल कर सकते हो कि आपको कंट्रोल के टूल बार जो मीटिंग के रहते हैं वो सारे शो होंगे, ठीक है। लेकिन ये सारे आपको इस्तेमाल तभी होंगे जब आप कंप्यूटर पर कर रहे होगे, मैं बारी बारी से कह रहा हूँ। ये काफ़ी एक सही फीचर आपको देखने को मिलता है स्क्रीन शेयरिंग का। स्क्रीन शेयरिंग हम लोग कर लेते हैं, कई बार क्या होता है कि हमने स्क्रीन शेयर की, स्क्रीन शेयरिंग का एक बहुत बढ़िया फीचर मिलता है, हम लोग अपनी स्क्रीन वगैरह शेयर कर लेते हैं, ठीक है। आपको कुछ एक्सप्लेन करना होता है वगैरह वगैरह के लिए, लेकिन कई बार क्या होता है यूज़र को भी शेयर करना होता है, यानी जिस बंदे ने ज्वाइन किया है उसे भी शेयर करना है, तो क्या करें, तो आप यहाँ पे इसको ऑन कर लीजिए कि भाई ऑल पार्टिसिपेंट जो हैं वो शेयर कर सकते हैं, यहाँ पे दोनों पे कर दीजिए और इसको यहाँ पे सेव कर दीजिए।
ठीक है। और अगर आप ऊपर वाले ऑप्शन के हिसाब से तो सब कर सकते हैं, और दूसरे वाले ऑप्शन के हिसाब से ये है कि कोई ऑलरेडी शेयर कर रहा है और कोई दूसरा आके उसमें अपनी स्क्रीन शेयर कर दे, तो हमें भाई ये नहीं करना, तो आप इसको होस्ट ओनली पे रहने दीजिए, ठीक है। पर डिसेबल डेस्कटॉप स्क्रीन शेयरिंग यानी आपका जो डेस्कटॉप एरिया है वो शो नहीं होगा अगर आप इसे इनेबल करते हो तो। एनोटेशंस वगैरह हैं वो आप यहाँ पे जो शेयर करोगे वो शो होंगी। वाइट बोर्ड आपको अगर चाहिए, वाइट बोर्ड आप यहाँ पे ऑन कर सकते हो, सेव कर सकते हो, रिमोट कंट्रोल यहाँ पर ऑन कर सकते हो। बाकी ये फीडबैक वीडबैक के फालतू ऑप्शन है। ये यहाँ पे एक कर्रा फीचर मिलता है मीटिंग रिएक्शंस का, तो अगर आप इसे ऑन करते हो तो भाई लोग यहाँ पर क्या कर सकते हैं, रिएक्शन पेल सकते हैं अपने। कौन सा, ये ताली बजा दो, दिल दिल दिल, हंसने का, हगने का, सॉरी हगने का नहीं, माफ़ करना। तो यहाँ पर काफ़ी सारे रहते हैं, तो वो आप इनको इनेबल कर देते हो तो भेज सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर आपको मिल जाता है काफ़ी सारे और भी ऑप्शन, जैसे कि allow removed participant to rejoin, ठीक है। आपने किसी को बाहर निकाल दिया तो वो दोबारा रीज्वाइन कर सकता है, इस तरह से कोई अपना नाम बदल सकता है, ठीक है, जो ज्वाइन करेगा। प्रोफाइल पिक्चर आपको अगर हाइड करानी है लोगों की तो आप इसे इनेबल करो, भाई जिसने लगाई है देख लें दो, क्या दिक्कत है, क्यों हाइड करना है, नहीं करना है। ये सारे जूम वूम को रिपोर्ट रिपोर्ट भेजना है, नहीं भेजना है, रिमोटली सपोर्ट वगैरह ये आप ऑन कर सकते हो। यहाँ पर आते हैं कुछ और फीचर, बट मुझे यहाँ पर जो सबसे खतरनाक फीचर मिलता है ये है वर्चुअल बैकग्राउंड। तो भाई ये इनेबल कर लोगे तो अगर आप ग्रीन स्क्रीन या हरा पर्दा वगैरह यूज़ करते हो तो आपको मिलते हैं भाई तरह तरह के वर्चुअल बैकग्राउंड, इनका आप यूज़ करोगे बस ये, लेकिन कंप्यूटर पर ही काम करेंगे। तो अगर आप इनका यूज़ करते हो तो आपको भाई मिलेंगे डिफरेंट डिफरेंट बैकग्राउंड, और आप कहीं भी, भी बैठे हो, ग्रीन स्क्रीन लगाए हो, आप कहीं पर भी पहुँच जाओगे। काफ़ी सही काम करता है। वीडियो के फिल्टर्स आपको चाहिए तो वो आप ऑन कर सकते हो। ज्वाइन फ्रॉम ब्राउज़र भी आप ऑन कर सकते हो। बेसिकली क्या है, किसी का zoom app डाउन हो गया, वर्क नहीं कर रहा या कोई दिक्कत है तो आप वो ब्राउज़र से भी ज्वाइन कर सकता है। और बाकी नीचे आते हैं तो यहाँ पर कुछ ईमेल के नोटिफिकेशन जाएंगे तो आप इसे ऑन या ऑफ कर सकते हो। तो ये है भैया जूम की Settings. तो दोस्तों ये थी zoom app की कुछ ताबड़तोड़ Settings. I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। और अगर आपका zoom app से रिलेटेड कोई भी सवाल सुझाव है तो आप नीचे कमेंट में पूछ सकते हैं। और यार इस वीडियो को आप लाइक करो यार, बहुत मुश्किल से ऐसी वीडियोस बन पाते हैं, कितना टाइम कंज्यूमिंग होती हैं ये वीडियो, शायद आप लोग समझ पाएंगे मेरी इस मेहनत को। तो प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक करिए, दोस्तों के साथ प्लीज़ शेयर करिए अगर आपको ये वीडियो पसंद आई। और ऐसी और भी अमेजिंग वीडियोस आपको देखना पसंद है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करो यार चैनल को। हम लोग 55 के अचीव करने वाले हैं और बहुत जल्द 100 के पहुंचना है। सो प्लीज़ सब्सक्राइब करो, बेल आइकन हिट करो और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद। और अगर आप चाहते हैं कि भाई इस ऐप पर वीडियो बनाया जाए या उस ऐप पर वीडियो बनाया जाए मतलब इस ऐप उस ऐप तो नहीं, जो भी आपके मन में ऐप आ रहा है या जिस पर भी आप वीडियो देखना चाहते हैं, पॉपुलर ऐप है और मस्त ऐप है और आप यूज़ करना नहीं जानते उसे, तो कमेंट करो, बस कमेंट करना है यार जाके एक, और वीडियो के बारे में कमेंट करो कि ये वीडियो कैसी लगी। तो चलो भाई ज़्यादा टाइम नहीं खाता हूँ आपका, और काम वाम करो अपना और मीटिंग वीटिंग लो जाके जूम पे, और Settings कहाँ से पता चली दो लोगों को, दोस्तों को शेयर करो, और मिलते हैं भाई। Thank you, thank you very much, बहुत बहुत धन्यवाद आपका।